दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी लगातार केजरीवाल सरकार की नीतियों पर सवाल खड़ा कर रही है। हमारे साथ मौजूद है amrita dhawan जी, जो दिल्ली प्रदेश महिला कांग्रेस की अध्यक्ष है। amrita जी, क्या लगता है आप लगातार केजरीवाल सरकार के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, महिलाओं के मुद्दों को आगे उठा रहे हैं और वहाँ केजरीवाल कह रहे हैं कि हमने जगह जगह सीसीटीवी लगवा दी हैं जिससे कि महिलाओं की जो सुरक्षा है वो दिल्ली में बढ़ गई है।
देखिए, सीसीटीवी का जुमला भी जो है सबके सामने आ गया है कि जो महिला उत्पीड़न है वो रुका नहीं है, थमा नहीं है। और देखिए, केजरीवाल जी की ना ये आदत है कि उनको सबका क्रेडिट अगर अच्छा हो रहा है तो खुद पर लेना है और अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसका ठीकरा दूसरे पे थोपना है। तो मैं मानती हूँ कि केजरीवाल जो बोलते हैं उसके पीछे उनकी जो विश्वसनीयता है वो ख़त्म होती जा रही है। आज यमुना की भी बात की थी कि हम सफाई करेंगे, जो हाल यमुना का हमने देखा है छठ पूजा के दौरान, मैं मानती हूँ ऐसा अप्रत्याशित उदाहरण भी हमें कभी नहीं मिला। इसके बावजूद अभी पंजाब में भी अनाउंसमेंट कर कर आए हैं कि हमें एक हज़ार रुपये महीना देंगे, वो भी एक जुमला है। जैसे पंद्रह लाख बीजेपी के आज तक नहीं आए, वैसे ही एक लाख एक हज़ार रुपये पर मंथ इनके भी नहीं जाने वाले किसी के खाते में। क्यों? क्योंकि ये वर्केबल नहीं है और ये चाहते हैं कि इस तरीके की बात करें ताकि एक बहुत बड़ा मुद्दा और बहुत बड़ी राजनीति ये बदलने की कोशिश करना चाहते हैं इस तरीके के जुमलों से। लेकिन सही बात तो ये है कि दिल्ली के जो मुद्दे हैं, जो दिल्ली की महिलाओं से जुड़े हुए मुद्दे हैं, उस पर ये कब बात करेंगे? चाहे वो महिला उत्पीड़न है, चाहे वो लाडली योजना का ठप होना है, चाहे आंगनवाड़ी महिलाओं का सैलरी टाइम पर नहीं मिलना है, जो गेस्ट टीचर्स हैं उनका टाइम पर सैलरी नहीं मिलना है, क्या उनमें महिलाएँ नहीं हैं? जो चौवन लाख राशन धारक हैं पेंडिंग पड़े हैं जिनके राशन कार्ड, जिस राशन कार्ड की मुखिया बनाया महिला को congress party ने कि एक घर में जो राशन कार्ड है उसकी मुखिया उसके नाम से राशन कार्ड होगा जो महिला होगी, तो ऐसे भी तो सशक्त कर सकते हैं, दिल्ली में भी तो काम करके सशक्त कर सकते हैं, सिर्फ दूसरे राज्यों की महिलाओं को ही सशक्त करना चाहते हैं ये।
दिल्ली में शराब के ठेकों को लेकर के मुद्दा आजकल काफ़ी गरमाया हुआ है, महिला कांग्रेस किस तरीके से रोकने का काम करेगी?
देखिए, हम तो बहुत दिन से इनके खिलाफ काम कर रहे हैं। जब ये आबकारी नीति को बस लेकर आए थे कैबिनेट में, हम तब से विरोध कर रहे हैं और हम लगातार विरोध करते ही जा रहे हैं। हम लोगों ने सिग्नेचर कैंप्स किए और उन सिग्नेचर कैंप्स के ज़रिए हम लोगों ने लोगों का जो है कॉन्फिडेंस देखा कि लोग इसके विरोध में हैं। और देखिए, पहले दो सौ ढाई सौ थे शराब के ठेके और अब इनकी नई शराब नीति के बाद साढ़े आठ सौ ठेके हो जाएंगे दिल्ली के अंदर। देखिए, शराब पीना एक पर्सनल चॉइस हो सकती है, लेकिन आप हर गली मोहल्ले को शराब का ठेका नहीं बना सकते हैं, क्योंकि बहन बहू बेटियां भी रहती हैं दिल्ली के अंदर जिनकी इनको चिंता ही नहीं है। तो एक तरह से देखा जाए तो इससे ना ही सिर्फ क्राइम बढ़ेगा, रोजगारी भी बढ़ेगी और इसके साथ साथ दिल्ली की जनता इसका विरोध कर रही है, वो बहुत गुस्से में है।
मेरा, मेरा मानना है कि एक बार केजरीवाल किसी ठेके के बाहर घूम कर देख लें, उनको पता चल जाएगा। अगर कोई पहचान जाएगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं तो महिलाएं फिर जो हाल करेंगी उनका उनको अंदाज़ा भी नहीं है।
तो हमारे साथ amrita dhawan जी थी जो दिल्ली महिला प्रदेश कांग्रेस की अध्यक्ष हैं। इनका साफ तौर पे कहना है कि किस तरीके से दिल्ली में जो शराब के ठेके खोले जा रहे हैं उसको रोकने के लिए महिला कांग्रेस किस तरीके से आगे काम करेगी और लगातार दिल्ली सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाती रहेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। कैमरा पर्सन आर्यन के साथ मैं विशाल, धन्यवाद।